कीबोर्ड इस्तेमाल करने की तकनीक। तेज़ी से टाइपिंग सीखने के लिए हमें कीबोर्ड इस्तेमाल करने की तकनीक सीखनी होगी। सबसे पहले कीबोर्ड पर अल्फ़ाबेट्स की पोजीशन या स्थिति देख लें। कीबोर्ड पर सारी अल्फ़ाबेट कीज तीन कतार में दी गई हैं। ये है अल्फ़ाबेटिकल कीज। ये कतार है होम रो, टॉप रो और बॉटम रो। अंगूठे को छोड़कर दोनों हाथों की सारी उंगलियाँ तीनों कतारों में मौजूद बटन्स को टाइप करेंगी। टाइपिंग के दौरान उंगलियाँ हमेशा बीच वाली कतार पर रखनी चाहिए। इसीलिए मिडिल रो को होम रो भी कहते हैं। होम रो के ऊपर वाली कतार को टॉप रो कहते हैं। होम रो से नीचे वाली कतार को बॉटम रो कहा जाता है। अब हम ये जानते हैं कि टाइपिंग के लिए हमारी उंगलियों का कैसे इस्तेमाल किया जाए। होम रो के लिए उंगलियों की स्थिति। A S D F से शुरू होने वाली कतार को होम रो कहा जाता है। अब हम होम रो कीज किस तरह इस्तेमाल करके टाइपिंग करते हैं वो देखते हैं। बाएँ हाथ की उंगलियों को A S D F पर रखकर टाइप किया जाता है। लिटिल फिंगर ए बटन पर होती है, रिंग फिंगर एस पर, मिडिल फिंगर डी पर होती है, इंडेक्स फिंगर एफ़ और जी को टाइप करने के लिए स्वतंत्र रहती है। दाएँ हाथ की उंगलियाँ जे के एल कीज पर रहती हैं। लिटिल फिंगर सेमी कोलन पर, रिंग फिंगर एल पर और मिडिल फिंगर से के को टाइप किया जाए, जबकि इंडेक्स फिंगर जे और एच को टाइप करने के लिए स्वतंत्र हो। टॉप रो के लिए उंगलियों की स्थिति। Q, W, E, R और टी जैसी कीज वाली कतार को हम टॉप रो कहते हैं। बाएँ हाथ से शुरुआत करते वक्त little finger Q, ring finger W, middle finger E, index finger से आर और टी जैसी कीज टाइप की जाती है। दाएँ हाथ से शुरुआत करते वक्त लिटिल फिंगर का इस्तेमाल पी और ब्रैकेट टाइप करने के लिए होता है, जबकि रिंग फिंगर ओ टाइप करती है। मिडिल फिंगर आई को टाइप करती है, इंडेक्स फिंगर यू और वाई को टाइप करने के लिए स्वतंत्र होती है। बॉटम रो के लिए उंगलियों की स्थिति। Z, X, C, V ये कीज वाली आखिरी कतार मतलब बॉटम रो।
बाएँ हाथ की लिटिल फिंगर से Z, रिंग फिंगर से X, मिडिल फिंगर से C और इंडेक्स फिंगर से V और B को टाइप किया जाता है। दाएँ हाथ के लिटिल फिंगर से स्लैश, रिंग फिंगर से पूर्ण विराम, मिडिल फिंगर से अल्प विराम, इंडेक्स फिंगर से N और M को टाइप करते हैं। जब भी दो शब्दों के बीच में स्पेस डालने की आवश्यकता हो, तब दोनों हाथों के किसी भी अंगूठे से स्पेस बार दबाया जाता है।